आज हम बांगर और खादर मिट्टी किन्हें कहते हैं, इन्हें समझने का प्रयास करने वाले हैं। देखिए, यहाँ प्रश्न आपसे दो तरीके से पूछा जा सकता है कि बांगर या पुराना जलोढ़ किसे कहते हैं, ठीक है, खादर या नया जलोढ़ किसे कहते हैं, या फिर इस तरह से पूछा जा सकता है कि आयु के आधार पर जलोढ़ मिट्टी कितने प्रकार की होती है। ध्यान से समझिए, देखिए पहले बेसिक लेवल से सीखिए कि कौन सी चीज़ कहाँ पर किस तरह से लिखनी है। आपसे पूछा है कि आयु के आधार पर जलोढ़ मिट्टी कितने प्रकार की होती है, तो आप लिखिएगा कि आयु यानी कि उम्र के हिसाब से जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की, एक तो पुराना जलोढ़, एक नया जलोढ़। पुराने जलोढ़ को बांगर जलोढ़ कहते हैं और नए जलोढ़ को खादर कहते हैं। देखिए तो ये क्या है वास्तव में, ये जलोढ़ और बांगर और खादर क्या है, मिट्टी है, भूमि है। तो पुराने जलोढ़ अवसादों के निक्षेप से निर्मित उच्च भू आकार को बांगर कहते हैं। उच्च मतलब ऊपर की, ऊपर, ऊपर की स्थानों पर जो मिट्टी है पहाड़ी क्षेत्रों पर, ठीक है, जैसे पहाड़ी क्षेत्रों पर, तो वहाँ मिट्टी कहलाएगी आपकी बांगर। और खादर क्या है, बाढ़ के नवीन जलोढ़, मतलब जैसे बाढ़ गई तो उसके कारण जो जलोढ़ मिट्टी बह कर गई और उसके कारण जो निर्मित मिट्टी हुई है निचले भूभाग में, उसे हम कहेंगे खादर। तो बहुत ही सिंपल परिभाषा है, यहाँ से स्क्रीनशॉट आप बढ़िया से ले लीजिएगा। परिभाषा है तो बहुत आसान है, पर उसे बेसिक लेवल से समझना एक बड़ी चीज़ होती है, ठीक है। तो जलोढ़ मिट्टी के प्रकार है ये बांगर और खादर। वास्तव में क्या है, ये मिट्टी है, कैसे बनी, जो बांगर है वहाँ है पुराना जलोढ़, ये ऊपरी हिस्सों में बनी पहाड़ी क्षेत्रों में। जैसे जलोढ़ मिट्टी बहकर गई तो जब जो मिट्टी का निर्माण हुआ, पुरानी मिट्टी जो है वहाँ कहलाएगी पुराना जलोढ़, और जो निचले भूभाग बाढ़ बाढ़ के कारण बनी वहाँ कहलाएगी आपकी खादर। अगले वीडियो में हम बांगर और खादर में अंतर बहुत ही महत्वपूर्ण है और हर वर्ष पूछा भी जाता है। बड़े ही आसान शब्दों में बहुत ही नए अंदाज में आपको बताने वाला हूं, तो आप वहां वीडियो जरूर देखिएगा। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्लेलिस्ट एक सेपरेट बना दिए, टोटल सब्जेक्ट जो पढ़ाए जाते हैं उनकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट बना दी गई है, आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा, अच्छे से स्क्रीनशॉट अब ले लीजिए और अच्छे से तैयारी करिएगा। देखिए यहाँ चैनल सिर्फ आपके लिए बनाया गया है ताकि आपको अधिक से अधिक अंक प्राप्त हो सके, घर बैठे आप अच्छे से तैयारी कर सके, यही हमारे चैनल का मुख्य उद्देश्य है। तो आप हमारे साथ जरूर जुड़िएगा। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा।